गठबंधन होगा और सीटों का भी बंटवारा अच्छा होगा। कोशिश होगी कि bhartiya janta party का सफाया uttar pradesh से हो और जितना चुनाव करीब आएगा सभी दल अपने तरीके से जनता के बीच में जाए। हाल ही में जो चंडीगढ़ का चुनाव हमने और आपने देखा, और आज के समय पर कोई चीज छिपती नहीं है, वो बाकायदा वीडियो वायरल है। आरोप ये लगा है कि वोट उनके सामने जो डाले गए थे उन वोटों को खराब करने का काम भी अधिकारियों ने किया। हमने आपने uttar pradesh का चुनाव देखा था, किस तरीके से बेईमानी bhartiya janta party ने की, और अगर बेईमानी इस स्तर पर होगी तो लोकतंत्र कहाँ सुरक्षित है। जो आज मेयर का चुनाव जीतने के लिए ये तरीका अपना रहे हैं, इससे पहले uttar pradesh में जितने भी चुनाव हुए उन सभी चुनाव में bhartiya janta party ने बड़े पैमाने पर बेईमानी की। दो हज़ार बाईस का चुनाव जनता ने समाजवादियों को जिताया था, लेकिन बेईमानी करके परिणाम उन्होंने अपने पक्ष में कर लिया। इसलिए हमारा आपके माध्यम से जनता से अपील है कि लोकतंत्र बचाने का चुनाव दो हज़ार चौबीस का है। बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर जी ने जो संविधान दिया, संविधान बचाने का चुनाव है, अपना और आने वाली पीढ़ी के भविष्य को बचाने का चुनाव, और जो अधिकारों को छीनने का काम हो रहा है। आज किसी संस्था में जो संविधान हमें हक और सम्मान देता है, उस हिसाब से सम्मान किसी को नहीं मिल रहा। इसलिए आने वाले समय में P D ए ही एन डी ए को हराएगा, bhartiya janta party का सफाया करेगा। तो जो चुनाव लड़ने वाले हैं, आप लंबी सूची देखेंगे, सब लड़ रहे होंगे। Samajwadi party का मानना बिल्कुल साफ है। आज uttar pradesh में bhartiya janta party ने जिस तरीके से काम किया है, समीकरण प्रत्याशी अच्छा हो, जो सीट bhartiya janta party को हरा देगा, जो प्रत्याशी, उसी दल उसी प्रत्याशी को टिकट मिल जाएगी। Samajwadi party का कहीं किसी प्रत्याशी को लेकर के, किसी सीट को लेकर के नहीं है, कोई आपत्ति नहीं है। Samajwadi party की कोशिश रहेगी गठबंधन बने और गठबंधन ही bhartiya janta party को हराए। ये bhartiya janta party का सबसे बड़ा खतरनाक परिवार है, उस परिवार की वो चर्चा ही नहीं करते। नफरत फैला रहा है परिवार, जो सबसे ज्यादा हमारी संस्कृति को खराब करने का काम कर रहा है। हमारे देश की संस्कृति रही है मिलजुल करके रहने की, मेल मिलाप की संस्कृति है, भाईचारे की संस्कृति है। हमारा समाज एक गुलदस्ते की तरह है, उस समाज को सबसे ज्यादा बांटने का काम bhartiya janta party का परिवार कर रहा है। अधिकारी लूट रहे हैं। अभी बड़ा अच्छा लगा कि मुख्यमंत्री जी ने ये स्वीकार किया कि गोरखपुर में बहुत भूमाफिया आ गए हैं। अगर आपने अखबार ध्यान से पढ़ा होगा तो आपने पढ़ा होगा कि मुख्यमंत्री जी खुद स्वीकार कर रहे हैं कि गोरखपुर में भूमाफिया आ गए हैं। तो जो भूमाफिया हैं bhartiya janta party में बहुत पनप रहे हैं। कोई जिला नहीं बचा जहां पर bhartiya janta party के बड़े पैमाने पर भूमाफिया काम न कर रहे हों।
आप पीडीए को लेकर सर, आप पीडीए को लेकर चुनाव मैदान में उतरे हैं।
जमीन कब्जा कराने का काम, जमीनों को विभागों से किस तरीके से छीना जाए, कानून के माध्यम से उसका दुरुपयोग कैसे किया जाए। Bharatiya Janata Party सबसे बड़ी भूमाफिया पार्टी बन गई है। अधिवक्ता और देश के तमाम नागरिकों को और उसके पक्ष में जो लोग हैं, जो ये चाहते हैं कि दुनिया में जिस तरीके से वोटिंग हो रही है, अगर हमने आपने जो विकसित भारत का सपना दिखाने का काम किया और देखा हम लोगों ने किस तरह कार्यक्रम चला, विकसित भारत अगर आप बनाना चाहते हैं तो विकसित देशों की हम कुछ नकल करें। अमेरिका जैसा देश ये आज़ादी देता है कि आप कैसे वोट डालेंगे। जर्मनी है वो बैलेट से वोट डाल रहा है। जापान जहां से ई वी एम बनी वो बैलेट से वोट डाल रहा है। यूरोप में तमाम जो विकसित देश हैं वो बैलेट से वोट पड़ रहा है वहां पर। आपके देश में बैलेट से वोट क्यों नहीं? ये लड़ाई लंबी है, दो हज़ार चौबीस के बाद भी चलेगी। और यहाँ तक कई देशों के कोर्ट्स ने, जो सुप्रीम कोर्ट है, जो सबसे प्रीमियर कोर्ट है, उनके सबसे ऊंचे कोर्ट हैं, उन तक ने ये कहा है कि अगर आप ई वी एम से वोटिंग कराते हैं तो वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। अगर आप जर्मनी का पढ़ेंगे तो जर्मनी में ये कोर्ट ने कहा, उनके सबसे बड़े कोर्ट ने, कि अगर यहाँ पर वोट ई वी एम से पड़ेगा, इलेक्ट्रॉनिक मशीन से पड़ेगा, इसका मतलब ये है कि वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। तो जर्मनी जैसा देश इस तरह की जो ई वी एम से वोट पड़ने की व्यवस्था उसके खिलाफ है, तो आप क्यों नहीं खिलाफ हैं कि आने वाले समय में जो भी सरकार बनेगी वो उस दिशा में काम करेगी। अभी हम सबको संकल्प भी लेना चाहिए कि इन्हें ई वी एम से ही हरा करके ई वी एम हटाएंगे। E D, E D विभाग जिसने बनाया, जिस सरकार में बना, उस मंत्री को भी फेस करना पड़ा और जेल जाना पड़ा। एक समय कांग्रेस का था जिस समय ये विभाग बनाया गया, ई डी को ज्यादा पावर दी गई और जिस मंत्री ने बनाया था उस मंत्री को भी वही फेस करना पड़ा। ई डी जैसे विभाग को अमानवीय व्यवहार नहीं करना चाहिए किसी भी सीनियर पॉलिटिकल लीडर के साथ। सबसे बड़ी बात यह है कि दस लाख करोड़ जो तमाम फरेबी लोग हैं उनके माफ कर दिए गए, लोग पैसा लेकर के विदेश भाग गए, उनके खिलाफ क्या किया है? और अभी तक जो डेटा कहता है सबसे ज्यादा ई डी विभाग का, सी बी आई का, इनकम टैक्स का दुरुपयोग किसी पॉलिटिकल पार्टी ने किया है तो वो Bharatiya Janata Party ने किया। अभी तक जो भी छापे पड़े हैं, जिसको भी बदनाम करने का काम किया है, नब्बे परसेंट केसेस में केवल विरोधी लोगों के खिलाफ कार्रवाई हुई है। क्या इनके यहाँ मुनाफा कमाने वाले लोग नहीं है? याद रखना आप, जो मुनाफा ज्यादा कमाते हैं वो भी भ्रष्टाचार कर रहे हैं। कोई चीज जो सस्ती है उसमें जानबूझ करके मुनाफा मुनाफा कमाना भी भ्रष्टाचार है। ये Bharatiya Janata Party अपने उद्योगपतियों को, अपने सहयोगी लोगों को भ्रष्टाचार की खुली छूट दे रहे हैं। क्या uttar pradesh में आप कल्पना कर सकते हैं जब से bjp की सरकार आई है चालीस हजार करोड़ से ज्यादा गड्ढा मुक्ति में पैसा खर्च किया है? गड्ढा मुक्ति में खर्च हुआ पैसा चालीस हजार करोड़, क्या कल्पना कर सकते हैं आप? आप बताइए, सरसों के तेल का कारोबार किसके हाथ में चला गया?
आज हम और आप रिफाइंड तेल खा रहे हैं, किसके हाथ में है? तो ये तमाम बड़े सवाल हैं जिसका bhartiya janta party जवाब नहीं देती। और जो लोग कहते थे निवेश आएगा, हर जगह जमीन पे मीटर डाल करके नापने लगते हैं कि यहाँ पे उद्योग आने वाले हैं, यहाँ कारखाने आने वाले हैं। मैंने सुना है कि एक्सप्रेसवे के किनारे भी एक सपना दिखाया गया है यहाँ पर कि उद्योग और कारखाने लगेंगे। और बताइए, आपके देश के नौजवान जो बेरोजगार हैं वो लाइन में लग करके इजराइल जा रहे हैं। इससे ज्यादा शर्मनाक बात सरकार के लिए कोई नहीं हो सकती कि आपके लोग वॉर में जाकर के काम करेंगे, अपने घर परिवार के लोगों को छोड़ करके, अपने माँ बाप को, अपनी पत्नी को, अपनी बहन को छोड़ करके। और कितनी बड़ी रिस्क लेंगे नौकरी के लिए कि वो इजराइल में जाकर के काम करेंगे। क्या ये सरकार जो निवेश का सपना दिखा रही थी, कोई जमीन पे निवेश आया है क्या? हमारे लिए ओल्ड is gold.
Lok Sabha चुनाव की राजनीति क्या नया रूप दिखा दे, कह नहीं सकते। एन डी ए बनाम इंडिया की महाभारत में शस्त्रों से ज्यादा मार बयान करते हैं, कहीं फूट तो कहीं सत्ता के नए समीकरण बनते हैं। इसी कड़ी में जनता के इन सम्मानीय प्रतिनिधि के बड़े बयान पर आपकी क्या राय है, कमेंट में हमें बताएं और ताजा तरीन खबरों के लिए जुड़े News Today Bharat से। नमस्कार।